Hello everyone, I am Prashant Sharma in front of you. स्वागत है आपका myclassroom चैनल पे। आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने एक ऐसी कहानी जिस बच्चे ने इतिहास में अपना नाम दर्ज कराया। बताना चाहता हूँ उससे मिलवाने से पहले आपको दो शब्दों के बारे में, one is real life and is real life. आपको समझना होता है दोनों में डिफरेंस क्या है। कई बार रील लाइफ हमें बहुत ल्यूक्रेटिव लगती है, बहुत अच्छी लगती है, बट रियल लाइफ जो होती है ये वो चीज़ है जो आपको हमेशा साथ चलती है, आपके हमेशा साथ रहती है और इसी के कारण आपको कुछ ना कुछ मुकाम हासिल होते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या होता है? बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, that is retake. Real life में बहुत सारे रीटेक हो सकते हैं, बट रियल लाइफ में रीटेक की गुंजाइश नहीं होती है। तो आज जिस बच्ची की मैं बात कर रहा हूँ उसने एक छोटे से शहर से निकल के कहाँ तक की जर्नी ट्रेवल की, आज उसी के मुंह से सुनेंगे हम लोग। Let's connect with her. Hello Aditi,
Hello sir, क्या हाल है?
बढ़िया, how are you?
मैं बढ़िया, आप बताओ सर।
एकदम अच्छा। सो, अभी हो कहाँ पे आप और क्या कर रही हो?
<laughs> अ, मैं सर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पीएचडी कर रही हूँ अभी।
ओके, क्या क्या किया अभी? जैसे हम लोग शायद 2013 में या 12 में, 12-13 से मिले थे हम लोग।
चल हाँ जी सर, हाँ तो फोर्टीन में अ, मैंने अंडरग्रेड स्टार्ट किया था, तो चार साल आईआईटी दिल्ली में थी। फिर अ, जिसके टाइम मैंने माइक्रोसॉफ्ट में इंटर्नशिप करी थी सिएटल में, तो अ, मेरा ओरिजिनल प्लान ये था कि लाइक अंडरग्रेड के बाद मैं माइक्रोसॉफ्ट में एज एन इंजीनियर काम करूंगी।
हम्म,
बट फिर अंडरग्रेड के बाद मैं माइक्रोसॉफ्ट जाने से पहले चार महीने एमआईटी गई थी इंटर्नशिप के लिए। तो वहां पे थोड़ा ऐसे मुझे दिखा कि ओ एक रिसर्च नाम की भी चीज होती है, which is something which could be a good career option. तो फिर मैं जब माइक्रोसॉफ्ट में थी रफली एक साल के लिए, और उस टाइम मैंने फिर ग्रेड स्कूल के लिए अप्लाई करा था यूएस में। फिर पहले मैं मास्टर्स के लिए गई अ, दो साल यूआईसी में, which is in Illinois US, और फिर अभी लास्ट ईयर सितंबर में मैंने पीएचडी अभी स्टार्ट करी है।
ग्रेट। किसमें पीएचडी कर रही हो?
कंप्यूटर सिस्टम्स। हाँ।
तो जैसे जर्नी शुरू हुई एज ए स्टूडेंट, कब से ड्रीम देखना शुरू करते हैं एक्चुअल में बच्चे, या तुमने कब से शुरू किया था कि मुझे पहला ड्रीम क्या आईआईटी था या पहला ड्रीम मतलब पहले सोच रखा था ये ये पाथ होगा मेरा लाइफ का?
हाँ जी। नहीं नहीं सर, मतलब मेरे को लगता है कि ऐसे लोग तो शायद बहुत कम ही होते हैं जिनका पाथ शुरू से फिक्स होता है। मतलब लाइक आई डोंट थिंक कि मुझे इलेवन ट्वेल्थ में बिल्कुल भी like I would have imagined कि मैं पीएचडी कर रही होंगी तीन चार साल बाद, राइट? तो uh, मतलब आई डोंट थिंक कि ट्वेल्थ तक तो मुझे नहीं लगता मेरा कुछ भी ऐसे लॉन्ग टर्म, मतलब मुझे लगता है कि ट्वेल्थ तक इतना एक्सपीरियंस भी नहीं होता हमें कि हम पूरे लाइफ का डिसीजन ले पाए कि oh this is something we want to do forever. तो अंडरग्रेड में एक तो एक्सपीरियंस मिलता है, जैसे अ, कि जैसे इंजीनियरिंग जो मतलब माइक्रोसॉफ्ट टाइप की कंपनीज में जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होती है उसका एक्सपीरियंस मुझे अंडरग्रेड में मिला।
हम्म,
कंप्यूटर साइंस वहां पे सीखी तो लगा कि oh this is something that I like और मैं इसमें करियर कर सकती हूँ परस्यू। फिर उसके बाद रिसर्च का एमआईटी गई तो दैट वाज द प्लेस जहाँ मुझे रिसर्च का ज्यादा एक्सपोजर मिला। और फिर उसके बाद तो बेसिकली ऐसे जैसे जैसे एक्सपीरियंसेस आते जाते हैं लाइफ में उस हिसाब से फिर चॉइसेस चेंज होती रहती हैं। तो मतलब ऐसा कोई फिक्स लॉन्ग टर्म पाथ तो ऐसे नहीं ही किसी भी पॉइंट पे सोचा हुआ था।
ओके,
तो हाँ।
कुछ दिखाने के लिए है मेरे पास, बहुत ढूंढा तब मिला। मतलब इस अदिति में और इस अदिति में कितना डिफरेंस आ गया है।
अरे हाँ, ये सर और आप सर में भी बहुत फर्क है।
<laughs> एग्जैक्टली, मतलब यहाँ कितने बाल भी दिख रहे हैं।
<laughs> हाँ, उम्र के साथ कम।
ह्यूज डिफरेंस, ह्यूज। तो मुझे भी ऐसे लगता है कि जैसे जब मैं एज अ टीचर शुरू कर रहा था जर्नी, मुझे भी नहीं पता था क्या कर रहे हैं, बस ये था कि किसी का डाउट आया तो उसको जेन्युइनली बताना, यार ये मुझसे नहीं हो रहा है या हो रहा है।
सही बात है सर। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
इवन शायद तुम्हें याद भी होगा कि कई बार तुम्हारे डाउट ऐसे आते थे, मैं कहता था कि मेरे को नहीं आता, ठीक है, और तुम्हारा बड़ा अच्छा जवाब मिलता था मुझे कि, अ, सर आपको मेरे से तो कम टाइम लगेगा, आप आंसर ढूंढ लो, इतने में कुछ और पढ़ लेती हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, हाँ जी। हम्म।
तो ये बेस्ट चीज थी जो मतलब मैंने एक मतलब शायद ही किसी और स्टूडेंट ने इतना कॉपरेट किया हुआ कभी, ठीक है। और ट्रस्ट भी एक चीज होती है, जैसे मतलब यू ऑलवेज ट्रस्टेड अस कि जैसे जैसे चीजें आगे बढ़नी थी तो मतलब तुम्हें पता था कि मैं जितना टाइम लगाऊँगी ढूँढने उतना जल्दी शायद ये टीचर्स बता देंगे।
हम्म। हम्म।
तो अब जैसे हम बात करते हैं कि जो भी अब तक जर्नी रही है, इसमें काफी सारे पड़ाव आए, ठीक है, बहुत सारी चीजें ऐसी भी हुई कि आ, जैसे कह सकते हैं कि कभी ऐसा डाउट फील हुआ अपने ऊपर कि नहीं हो पाएगा या हो जाएगा, मतलब इस सक्सेस में क्या की पॉइंट्स रहे कि मैं यहाँ तक भी, जहाँ तक भी पहुँची हूँ।
हम्म। अम,
मतलब ये भी एक ऐसी जर्नी है, मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग ड्रीम्स तो करते हैं लेकिन वहाँ तक भी नहीं पहुँच पाते हैं। We should at least thank to God, thank to that power also जिसने एक्चुअली हमें कहीं तक किसी लेवल तक पहुँचाया।
हम्म। हाँ जी।
तो ऐसे क्या की पॉइंट्स रहे कि जिन, ऐसे क्या की रोल्स रहे, किन लोगों का ऐसा साथ रहा कि जिन लोगों ने आपको समय समय पे जब जब डिमोटिवेशन हुई या कभी डाउट हुआ उसको ओवरकम करवाया?
हाँ जी, तो, um, आई गेस इन जनरल शायद सबका ही सपोर्ट सिस्टम ऐसा रहता है। एक तो फैमिली सबसे इम्पोर्टेंट रहती है, मतलब जो तुम्हें हमेशा मतलब they always trust you to make the right choice. मतलब ये मैंने इन जनरल अपनी फैमिली का देखा है कि, uh, मतलब मैं जब भी कोई चॉइस लेती हूँ तो इट्स नॉट लाइक कि मतलब they will try to discuss कि मैंने वो चॉइस क्यों ली, but they will trust me to do the right thing. तो आई थिंक फैमिली का बहुत बड़ा रोल रहता है। फिर, uh, बाकी टीचर्स या प्रोफेसर्स, मतलब जैसे यहाँ पे, uh, मतलब जब भी मैं रिसर्च करती हूँ तो we always work with like a professor. तो, uh, यहाँ पे भी जैसे प्लस वन प्लस टू से ही मुझे काफी सपोर्ट था, मतलब, uh, अभी तक बात होती है आपसे, संजीव सर से, मतलब सबसे टच में है। तो, uh, तो उन लोगों का मतलब I think plus one plus two में तो बहुत ही ज्यादा सपोर्ट था, मतलब I don't think I could have asked for anything better उस टाइम पे। और फिर, अ, अंडरग्रेड में मुझे लगता है कि फ्रेंड्स का ज्यादा रोल रहता है, मतलब I think anybody would agree to that. तो <laughs> मतलब प्रोफेसर्स रहते हैं, बट लाइक, अ, थोड़ा अंडरग्रेड में usually support system like friends are a bigger thing and there were definitely some professor जिनके साथ काम करके बहुत इंस्पिरेशन uh, मिला। तो हाँ आई थिंक ये तीन मेन मतलब in terms of people who supported एक फैमिली और friends all through the journey and like teachers and professors who were always there to guide and inspire.
Great. अच्छा, सेल्फ स्टडी और एक मेंटरशिप या गाइडेड प्रोग्राम या टीचर्स के साथ या किसी सिस्टम के साथ काम करने में क्या डिफरेंस लगता है आपको?
हम्म।
जैसे आई एम डैम श्योर कि अगर तुम्हें कोई सपोर्ट नहीं मिला होता, कोई कोचिंग तुमने नहीं ली होती, तुमने कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की होती, तो शायद सेवन नहीं आती रैंक तो सेवन हंड्रेड जरूर आ जाती।
Uh, हम्म। हम्म। <laughs> हाँ जी, वो तो पता नहीं सर, बट, बट लाइक हाँ, जैसे प्लस वन प्लस टू तो, uh, मतलब बेसिकली स्टेजेस ऑफ लाइफ में वेरी करता है। जैसे आई थिंक इलेवन ट्वेल्थ हो गया या फिर जो अंडरग्रेड हो गया, उस टाइम तक ऐसे रहता है कि हमें भी इतना, uh, मतलब हम इतने स्किल नहीं रहते कि हम अच्छे से जैसे मान लो टाइम मैनेजमेंट कर पाए या अच्छे से प्लान कर पाए कि ओ this might be more important than the other thing और सो ऑन।
हम्म,
तो uh, जैसे JEE के लिए तो आई थिंक बहुत ज्यादा हेल्प, मतलब बहुत ज्यादा ही हेल्प होती है एक्सपीरियंस लोगों से, लाइक बिकॉज दे नो कि अच्छा हाँ, अ, जैसे एक तो वो रहता है कि अच्छा कौन सा मटेरियल मतलब, अ, टाइम मैनेजमेंट अक्रॉस मटेरियल, जैसे इलेवेंथ में ट्वेल्थ में जो जो था, अ, जैसे मेरे को हेल्प मिली थी जैसे संजीव सर से फॉर एग्जांपल कि मैं इलेवेंथ में थोड़ा थोड़ा ट्वेल्थ का मटेरियल मैंने स्टार्ट कर दिया था, this was something he suggested. तो इस टाइप से चीजें रहती हैं जो, अ, मतलब एक्सपीरियंस टीचर से काफी ज्यादा हेल्प मिलती है।
राइट,
बाकी जैसे डाउट्स की बात थी तो मतलब किसी भी पॉइंट पे मैं स्टक हूँ तो मेरे पास इतना सपोर्ट था कि मैं मतलब रादर देन कि me wasting the time right, क्योंकि वो दो साल में काफी ज्यादा वैल्यूएबल रहता है time in terms of covering the whole material. तो मेरे को लगता है JEE के लिए स्पेसिफिकली तो it helps like a lot to have people who have experience and who can help you manage time, cover the material more efficiently and like, uh, uh, answer all your questions. तो JEE के टाइम पे तो बहुत ज्यादा हेल्पफुल था। फिर कॉलेज से मुझे लगता है कि कॉलेज से थोड़ी, अ, वो सेल्फ लर्निंग जर्नी स्टार्ट होती है जिसमें तुम थोड़ा खुद से सीखने का ट्राई करते हो कि अच्छा how do I manage my own time और ऐसे कि मुझे क्या करना है। तो आई थिंक, अ, अंडरग्रेड में थोड़ा स्ट्रक्चर डेफिनेटली हेल्प करता है। जैसे आई आई टीज में यूजली मतलब आई थिंक सारे कॉलेजेस में इंडिया में होता है कि there is a base curriculum and then उसके बियॉन्ड फिर, uh, you as a student learn to like, uh, do self study more efficiently. और आई थिंक अंडरग्रेड के बाद से तो like you are on your own more और लेस, तो मतलब खुद से ही फिगर आउट करना होता है सब कुछ। बट लाइक वो बेसिकली जो इलेवन ट्वेल्थ से जो सीड्स प्लांट होते हैं, लाइक जो हम सीखते हैं वो दो साल में, आई थिंक वो ऑल थ्रू काफी हेल्प करता है।
सही है। तो जैसे जलंधर में थी आप, तो जलंधर में एक मैं कह सकता हूँ टीयर टू टाउन में काउंट होता है जलंधर।
<laughs> हाँ जी।
कभी ऐसा लोगों से या अपने फ्रेंड सर्कल में कभी ऐसा फील हुआ कि तुम्हें कोटा या दिल्ली किसी ऐसे बड़े शहर में मूव करना चाहिए? जैसे आपने पूरे दो साल अपने घर पे रह के या जलंधर में जो का सेंटर हुआ करता था वहां से पढ़ाई करती थी, कभी ऐसी फीलिंग आई कि you should shift to Kota, या तुम्हारे कुछ दोस्त शिफ्ट हुए हों दिल्ली में कोटा में और बाद में दो साल बाद उन्हें रिग्रेट हुआ हो कि नहीं पढ़ना होता तो जलंधर में पढ़ा जा सकता था?
हाँ जी। अ, हाँ, लेट्स सी। तो मेरे कुछ दोस्त मूव हुए थे दिल्ली और, अ, कोटा मेरे को ध्यान तो नहीं आ रहा बट हाँ बट लाइक दिल्ली मैं जानती हूँ ऐसे मेरे नोन में कई लोग हैं जो दिल्ली गए थे।
हम्म।
तो आई थिंक मतलब ये डिसीजन मेरी फैमिली ने काफी ऐसे like my family was very eager कि मैं दो साल घर पे ही रुकूं लाइक गिवन द गिवन वो है तो फिर इट्स बेटर कि बच्चा घर पे रहे क्योंकि जो कंफर्ट जोन घर पे होता है वो कहीं नहीं मिल सकता। जैसे आप कोटा या दिल्ली जाएंगे तो एक एडेड एक एक्स्ट्रा स्ट्रेस ऐड होता है कि वो आप घर पे नहीं हो, आपके पेरेंट्स आपके साथ नहीं है और आप एक नए एनवायरनमेंट में हो। और मतलब इलेवन ट्वेल्थ में तो हम मतलब बच्चे ही होते हैं ना छोटे से, तो मतलब अ, मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा हेल्प हुई थी मुझे इस चीज से कि मैं अपनी फैमिली के साथ थी वो टाइम में, क्योंकि वो काफी स्ट्रेसफुल रहता है for any any person like giving JEE.
राइट।
तो मुझे तो आई थिंक कभी भी नहीं लगा कि अ, अ, दिल्ली या कोटा जाने की जरूरत थी।
राइट।
तो मतलब there were enough there were enough enough things available, तो ऐसे लगा नहीं कि दिल्ली जाके कुछ बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल जाता। तो आई थिंक मतलब मैं लकी रही उस एस्पेक्ट में कि मतलब उस स्पेसिफिक टाइम पे घर पे कंफर्ट जोन में रहना वाला, मतलब that just getting that comfort from my family was like very very helpful. तो I don't think I regret regret that at all. और बाकी लोगों का आई थिंक uh, वही मतलब यूजुअली थोड़ा I think Kota specifically maybe gets a little more stressful, मतलब जितना मैंने इन जनरल लोगों से सुना है। uh, तो आई थिंक अच्छा ही लगा, मतलब मैं घर पे थी, but like it varies with people. मतलब आई नो पीपल जिनके मतलब पेरेंट्स भी इतना सैक्रिफाइस करते हैं, लाइक आई नो पीपल जिनके लाइक मदर या फादर उनके साथ रहते हैं कोटा में, तो थ्रू द टू इयर्स, मतलब I know people like that.
हम्म।
तो मतलब आई मीन दैट्स कमेंडेबल कि लाइक पेरेंट्स ने इतना सपोर्ट करा and like that is something that also like happens and like that also works out well. तो हाँ आई गेस वो मतलब फैमिली का और तुम्हारा मतलब जो भी अपॉर्चुनिटी मिल रही है सिटी में बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है।
मतलब फैमिली सपोर्ट रहना इस जर्नी में काफी एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट होता है कि फैमिली के साथ में रहते हैं तो ऑब्वियस सी बात है, कई बार एक होता है ना मोरल सपोर्ट कह लो, एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट कह लो, वो हमेशा साथ रहता है।
हाँ जी, हाँ। हाँ जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हाँ, क्योंकि वो एज भी हम ऐसे छोटे ही होते हैं तो मुझे लगता है बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है फैमिली के साथ होना।
राइट। राइट।
तो
जैसा करंट सिनेरियो चल रहा है अभी, कोविड सिचुएशन आई, पैंडेमिक आया, सिचुएशन काफी खराब हुई, तो मैं अक्सर क्या देखता हूँ, जैसे यूट्यूब पे बहुत सारे अब तरीके हैं, ह्यूज कंटेंट है, मतलब आप एक टॉपिक डालो आपके पास हजारों वीडियो आ जाती हैं।
हाँ जी।
जैसे मेरा पार्टी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री रहा है, तो मैं अगर कोई टॉपिक डालता हूँ कि सपोज तुम्हें कुछ क्वेश्चन भी शायद याद होंगे जो मैं पूछा करता था।
हम्म। मतलब मुझे लगता है कि हेल्पफुल भी हो सकता है काफी और at the same time it can also be like too much.
हम्म।
जैसे हेल्पफुल इन द सेंस कि हमारे टाइम पे अवेलेबल नहीं था, like I could not you like search a question on YouTube and see a video on it at that time.
अच्छा। राइट।
जबकि अभी जैसे आप जैसे जब मैं अंडरग्रेड में थी या मास्टर्स में थी तो काफी हेल्प भी होती थी कई बार कि if I have a question तो I can easily like go on YouTube and like see videos.
हम्म।
और क्योंकि definitely videos are much more helpful than like let's say कोई बुक पढ़ना या फिर कोई लाइक मॉड्यूल या चैप्टर पढ़ना, तो मुझे लगता है बहुत हेल्पफुल हो सकता है। बस थोड़ा वो प्रॉब्लम है कि जैसे आपने बोला कि अभी टू मच कंटेंट हो गया है तो that can be a problem.
बट उसमें आई गेस थोड़ा वो रहता है कि एग्जैक्टली, हाँ जी।
कंटेंट चूज करना बड़ा दिक्कत है क्योंकि कोई भी बंदा आता है, कैमरा लगाया, स्टार्ट कर दिया पढ़ाना, और मतलब फिर डिस्ट्रैक्शन आती है।
हम्म हम्म।
सपोज मैं एक क्वेश्चन सर्च कर रहा हूँ कि जी ए सी एल टू में जे की स्टेट क्या होगी, कहीं पे प्लस टू आंसर आ रहा है, कहीं प्लस थ्री आ रहा है, कहीं प्लस वन है, और एक्सप्लेन बड़े अच्छे से किया।
हम्म। हम्म।
केमिस्ट्री एक तो सब्जेक्ट ऐसा है, गलत कोई बड़े आराम से टीचर सही प्रूव कर देते हैं।
हम्म हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म। हाँ जी। <laughs> सही बात है, मतलब केमिस्ट्री तो हाँ।
ठीक है, तो मतलब मुझे कई बार ये लगता है कि यार तीन वीडियो अगर एक बच्चे ने देखी और तीनों टीचर्स ने सही जस्टिफाई कर दिया आंसर को, तीनों अलग अलग आंसर्स को, तो उससे कैसे मतलब, मतलब मुझे कई बार ये लगता है कि एक टीचर का रहना तो एटलीस्ट जरूरी है। It can be a supplement but not the मतलब परफेक्ट या not the full proof solid कि मुझसे सक्सेस मिल ही सकती है।
हम्म। हम्म। हाँ जी, हाँ, नहीं वो बात तो सही है, मतलब डिपेंड करता है। जैसे अगर अ, मतलब प्लस वन प्लस टू में तो डेफिनेटली जो आपने बोला बिल्कुल सही बात है कि इलेवन ट्वेल्थ में तो काफी ज्यादा चाहिए हेल्प, क्योंकि हम उस स्टेज पे होते भी नहीं है कि हमें कि हम फिगर आउट कर पाए कि वो तीन वीडियोस में से एग्जैक्टली, हाँ जी।
सही गलत कैसे जज करे एक बच्चा जो है, जैसे आज तुम समझदार हो, तुम्हें पता है कि क्या सही है क्या गलत है, बट इलेवन ट्वेल्व जो एक स्टेज होती है बच्चे की जहाँ पे वो पहली बार ना, एक तो थोड़ा जो मैं समझ पाता हूँ ये टीनेज जब शुरू होती है उसी टाइम से थोड़ा एक गैप आना शुरू होता है, और हम सलाह मशवरा भी किससे होते हैं, हमारे साथ के दोस्तों से, जो सेम ही मजार में है, सेम ही नाव में बैठे हुए हैं, सेम तूफान का पार्ट होगा उनके ऊपर जो आने वाला है, तो उनको बाहर निकलना आता ही नहीं है।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
बट एक्सपीरियंस यहाँ पे काउंट करता है कि हाँ इस तूफान से कैसे बाहर निकला गया था, या किस बच्चे को इस टाइप की परेशानी आई थी उसको ऐसे निकला गया।
हम्म। हाँ जी, बिल्कुल सर।
तो क्या एडवाइस आप देना चाहती हो आने वाले एस्पिरेंट्स को कि बेसिकली किन चीजों पे उन्हें फोकस करना चाहिए, या वन लाइनर में एक चीज बोलूं जो सक्सेस के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है JEE या NEET जैसे ऐसे एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, वो वन लाइनर क्या होगा? इसके बिना तो काम चल ही नहीं सकता।
um let's see. अच्छा, अ, मतलब आई गेस मल्टीपल चीजें रहेंगी। एक तो I am not sure, but like I guess सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो हार्ड वर्क होती है कि लाइक जो कंटिन्यूअस, मतलब hard work in the sense perseverance along with that, कि मतलब दो साल, मतलब it's not a short time, मतलब दो साल काफी ज्यादा लंबा टाइम होता है जिसके थ्रू तुमको कंटिन्यूअसली काफी हार्ड वर्क पुट इन करना पड़ता है।
एग्जैक्टली, एग्जैक्ट,
तो आई थिंक एक वो कमिटमेंट के लिए तैयार रहना is the most important thing. उसके ऊपर अ, आपकी फैमिली सपोर्ट करे, आपके टीचर सपोर्ट करें, तो अ, मतलब वो वो भी मतलब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है to like help your hard work.
Perfect. मतलब मैं सेम ही एक्सपेक्ट कर रहा था आपसे, क्योंकि जितने मैंने आज तक ऐसे बच्चों को देखा है, मतलब जर्नी आपसे शुरू हुई थी 2014 में, फिर 15, 16, 17, 18, लगभग हर साल ही मुझे टचवुड ऐसे बच्चे मिलते रहे हैं।
Hmm, I guess. <laughs> हम्म।
और फिर 20 में आके थोड़ा सा मैंने एक बैक फुट लिया कि यार मैं एक तो ना क्या होता जाता है, जैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट इस कोचिंग इंडस्ट्री में मैंने जो देखा कि there are two kind of batches, one is rankers batch and is bankers batch.
हम्म, हाँ जी।
तो जो आप जैसे बच्चे होते हैं या जो ऐसे बच्चे मिले मुझे जिनका मतलब आइडिया होता है कि अरे बच्चा बहुत सेल्फ मोटिवेटेड है, इसके डाउट भी बहुत अच्छे लेवल के आ रहे हैं, जिसमें टीचर को भी सॉल्व करने में इंटरेस्ट आ रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली लर्निंग वहीं से हो रही है। ठीक है, तो उन बच्चों पे तो बहुत स्पेशल ध्यान दिया जाता है, बट वहीं जहाँ एवरेज बिलो एवरेज बच्चा है उस पर ध्यान देने के लिए कोई अच्छा है ही नहीं अवेलेबल।
हाँ जी। हम्म।
तो फिर बीस में ये चीज सोचा मैंने कि कैसे अच्छे टीचर्स का एक्सपोजर अक्रॉस द इंडिया बच्चों को दिया जा सके।
हम्म।
प्लस एक और चीज जो मैंने पास्ट में ऑर्गेनाइजेशंस में नोटिस की थी कि एक फिजिकल सपोर्ट भी बहुत जरूरी है। और आज जब मैंने आपसे इंटरेक्शन करने का सोचा था, वो यही सोचा था कि कैसे ना एक रियलिटी जो होती है और जो रील है दोनों में बड़ा डिफरेंस होता है कि एक टाइम जो आपने गुजारा है, अगर एक साल का भी कहीं पे आपने थोड़ा ज्यादा लूज छोड़ दिया होता तो शायद आज जहां वहां नहीं होती।
ये अच्छी बात है सर। हम्म। हम्म।
ठीक है, तो एक कंसेक्यूटिव एक सीक्वेंस चला आ रहा है कि इसके बाद ये हुआ, इसके बाद ये हुआ, इसके बाद ये हुआ। कहीं भी सीक्वेंस थोड़ी गड़बड़ होती तो ऑब्वियसली बात है सब चीज मिसमैच हो जाती।
हाँ जी।
Anything else you want to ask me, you can ask.
नहीं सर, आई गेस काफी अच्छा था। <laughs> पुराने टाइम याद करके अच्छा लगा बड़ा।
Even last year भी काफी अच्छे रिजल्ट्स इस बार एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम लोग, और कोशिश यही है कि एक जेन्युइन एफर्ट डाला जाए जहाँ पे मासेस को हम अच्छी सर्विसेज दे सकें और रियलिटी के पास ला सकें बच्चों को, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो आपको इतना हवा भर देते हैं कि नहीं तुम ये कर दोगे, तुम वो कर दोगे, लेकिन हाँ एक रियलिटी के क्लोज रहना बहुत सही रहता है।
हम्म, ये अच्छी बात है। हम्म। ठीक है। हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म। <laughs>
Thank you so much for giving your valuable valuable time.
बिल्कुल sir. <laughs> नहीं नहीं, जरूर सर।
God bless you. Bye.
हाँ जी, thank you sir, bye bye.
सो मज़ा आ गया। आप मिले एक रियल हीरो से और रियल हीरो ने आपको कुछ बातें बताई। हो सकता है इसमें से बहुत सारी बातें आप लोग इंप्लीमेंट कर रहे होंगे, जो नहीं कर रहे हैं प्लीज़ इन्हें इंप्लीमेंट कीजिए। उन बातों को फटाफट से मैं ब्रीफ अप करना चाहता हूं आपके सामने। First thing, the foremost thing, hard work. Hard work का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता है बच्चों, तो हार्ड वर्क तो करना ही है। नेक्स्ट थिंग इज आपको फेथ रखना होता है। एक ट्रिपल एफ प्रिंसिपल के बारे में बताना चाहता हूँ। Faith in yourself, faith in your parents, faith in your teachers. Parents और टीचर्स दो लोग ऐसे होते हैं जो आपकी लाइफ में आते हैं और हमेशा वो ये चाहते हैं कि जो भी उनसे रिलेटेड बच्चा है या जो उनका बच्चा है वो एटलीस्ट उनसे दो कदम आगे बढ़े। तो आगे मैं ऐसे और बहुत सारे आपको मोटिवेशनल, इंस्पिरेशनल ऐसे किस्से कहानियां लाता रहूंगा, कुछ रियल हीरोज की जिन्होंने इतिहास में अपना नाम दर्ज कराया। बहुत बहुत धन्यवाद। Stay tuned at myclassroom. Thank you.